सीआईईटी NCERT की ओर से प्रस्तुत है अध्याय दो, Sansadhan Ke Roop Mein Log, पृष्ठ संख्या सोलह। अवलोकन। Sansadhan Ke Roop Mein Log अध्याय जनसंख्या की अर्थव्यवस्था पर दायित्व से अधिक परिसंपत्ति के रूप में व्याख्या करने का प्रयास है। जब शिक्षा, प्रशिक्षण और चिकित्सा सेवाओं में निवेश किया जाता है तो वही जनसंख्या मानव पूंजी में बदल जाती है। वास्तव में मानव पूंजी कौशल और उनमें निहित उत्पादन के ज्ञान का स्टॉक है। परिचय। Sansadhan Ke Roop Mein Log वर्तमान उत्पादन कौशल और क्षमताओं के संदर्भ में किसी देश के कार्यरत लोगों का वर्णन करने का एक तरीका है। उत्पादक पहलू की दृष्टि से जनसंख्या पर विचार करना सकल राष्ट्रीय उत्पाद के सृजन में उनके योगदान की क्षमता पर बल देता है। दूसरे संसाधनों की भांति ही जनसंख्या भी एक Sansadhan है, एक मानव Sansadhan. ये विशाल जनसंख्या का एक सकारात्मक पहलू है, जिसे प्रायः उस वक्त अनदेखा कर दिया जाता है जब हम इसके नकारात्मक पहलू को देखते हैं, जैसे भोजन, शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं की जनसंख्या तक पहुँच से संबंधित समस्याओं पर विचार करते समय। जब इस विद्यमान मानव Sansadhan को और अधिक शिक्षा तथा स्वास्थ्य द्वारा और विकसित किया जाता है, तब हम इसे मानव पूंजी निर्माण कहते हैं, जो भौतिक पूंजी निर्माण की ही भांति देश की उत्पादक शक्ति में वृद्धि करता है। मानव पूंजी में निवेश शिक्षा, प्रशिक्षण और स्वास्थ्य सेवा के द्वारा भौतिक पूंजी की ही भांति प्रतिफल प्रदान करता है। अधिक शिक्षित या बेहतर प्रशिक्षित लोगों की उच्च उत्पादकता के कारण होने वाली अधिक आय और साथ ही अधिक स्वस्थ लोगों की उच्च उत्पादकता के रूप में इसे प्रत्यक्षतः देखा जा सकता है। भारत की हरित क्रांति एक नाटकीय उदाहरण है कि किस प्रकार बेहतर उत्पादन प्रौद्योगिकी के रूप में अधिक ज्ञान रूपी आगत दुर्लभ भूमि Sansadhan की उत्पादकता में तीव्र वृद्धि ला सकता है। भारत में सूचना प्रौद्योगिकी में क्रांति एक आश्चर्यजनक उदाहरण है कि भौतिक मशीनरी तथा प्लांट की अपेक्षा मानव पूंजी के महत्व ने किस प्रकार उच्च स्थान प्राप्त कर लिया है। स्रोत योजना आयोग, भारत सरकार। इसी पृष्ठ पर एक चित्र के माध्यम से एक वार्तालाप है। कन्या, मानव Sansadhan क्या है? क्या ये भूमि अथवा श्रम के समान है? युवक, ये उससे अधिक है। कन्या, मानव पूंजी क्या है? क्या ये रुपया, पैसा अथवा डॉलर के समान है? युवक, ये उससे अधिक है। पृष्ठ संख्या सत्रह।
आइए चर्चा करें। चित्र 2.1 मानव पूंजी। इसमें मानव पूंजी के विभिन्न रूप दर्शाए गए हैं। यही मानव पूंजी है। चित्र 2.1 को देखकर क्या आप बता सकते हैं कि डॉक्टर, अध्यापक, इंजीनियर तथा दर्जी अर्थव्यवस्था के लिए किस प्रकार परिसंपत्ति हैं? उच्च आय से न केवल अधिक शिक्षित और अधिक स्वस्थ लोगों को लाभ होता है, बल्कि समाज को भी अप्रत्यक्ष तरीकों से लाभ होता है, क्योंकि अधिक शिक्षित या अधिक स्वस्थ जनसंख्या का लाभ उन लोगों तक भी पहुँचता है जो स्वयं प्रत्यक्ष रूप से उतने शिक्षित नहीं हैं या उतनी स्वास्थ्य सेवाएँ उन्हें प्रदान नहीं की गई हैं। वास्तव में मानव पूंजी एक तरह से अन्य संसाधनों जैसे भूमि और भौतिक पूंजी से श्रेष्ठ है, क्योंकि मानव संसाधन भूमि और पूंजी का उपयोग कर सकता है। भूमि और पूंजी अपने आप उपयोगी नहीं हो सकते। अनेक दशकों से भारत में विशाल जनसंख्या को एक परिसंपत्ति की अपेक्षा एक दायित्व माना जाता रहा है, लेकिन यह आवश्यक नहीं कि एक विशाल जनसंख्या देश के लिए दायित्व ही हो। मानव पूंजी में निवेश द्वारा इसे एक उत्पादक परिसंपत्ति के रूप में बदला जा सकता है। उदाहरण के लिए, सबके लिए शिक्षा और स्वास्थ्य, आधुनिक प्रौद्योगिकी के प्रयोग में औद्योगिक और कृषि श्रमिकों के प्रशिक्षण, उपयोगी वैज्ञानिक अनुसंधान आदि पर संसाधनों के व्यय द्वारा। आगे आने वाले दो उदाहरण स्पष्ट करते हैं कि लोग अधिक उत्पादक संसाधन बनने का प्रयास करते हैं। सकल की कहानी। दो मित्र विलास और सकल एक ही गाँव सेमापुर में रहते थे। सकल की आयु बारह वर्ष थी। उसकी माँ शीला घर का कामकाज देखती थी। उसके पिता बूटा चौधरी खेत में काम करते थे। सकल घर के कामकाज में अपनी माँ की मदद करता था। वो अपने छोटे भाई जीतू और बहन सीतू की भी देखभाल करता था। उसके चाचा श्याम ने मैट्रिक की परीक्षा पास की थी, लेकिन वो घर में बेकार बैठा था क्योंकि उसे कोई नौकरी नहीं मिली। बूटा और शीला चाहते थे कि उनका बेटा सकल पढ़े लिखे। वे उस पर गाँव के स्कूल में नाम लिखाने के लिए जोर देते थे, जिसमें उसने शीघ्र प्रवेश पा लिया। उसने पढ़ना शुरू किया और उच्चतर माध्यमिक की परीक्षा पास कर ली। उसके पिता ने उसे अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए राजी कर लिया। उन्होंने सकल के लिए कंप्यूटर के व्यावसायिक कोर्स में अध्ययन के लिए कर्ज लिया। सकल प्रतिभाशाली था और आरंभ से ही पढ़ाई में उसकी रुचि थी। उसने बड़े लगन और उत्साह से अपना कोर्स पूरा किया। कुछ समय के पश्चात उसे एक प्राइवेट फर्म में नौकरी मिल गई। उसने एक नए प्रकार के सॉफ्टवेयर को डिजाइन भी किया। इस सॉफ्टवेयर से फर्म को अपनी बिक्री बढ़ाने में सहायता मिली। उसके बॉस ने उसकी सेवाओं से प्रसन्न होकर उसे पदोन्नति दी। पृष्ठ संख्या 18।
चित्र 2.2 विलास एवं सकल की कहानियाँ। गाँव की पृष्ठभूमि में इस चित्र में विलास एवं सकल की कहानियों को दर्शाया गया है। विलास की कहानी। विलास 11 वर्ष का एक लड़का था और वो सकल के ही गाँव में रहता था। विलास के पिता महेश एक मछुआरे थे। विलास जब केवल दो वर्ष का था तो उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। उसकी माँ गीता ने मछलियाँ बेचकर अपने परिवार को पाला पोसा। वो जमींदार के तालाब से मछलियाँ खरीदती और निकट की मंडी में बेचती थी। वो मछलियाँ बेचकर एक दिन में केवल 20 से 30 रुपए कमा पाती थी। विलास गठिया का रोगी बन गया। उसकी माँ के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो उसे किसी डॉक्टर को दिखा पाती। वो स्कूल भी नहीं जा सका। उसकी पढ़ने में रुचि नहीं थी। वो खाना पकाने में अपनी माँ की मदद करता तथा अपने छोटे भाई मोहन की भी देखभाल करता। कुछ समय पश्चात उसकी माँ बीमार पड़ गई तथा उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। परिवार में उनकी सहायता करने वाला भी कोई नहीं था। विलास भी उसी गाँव में मछलियाँ बेचने के लिए बाध्य हुआ। अपनी माँ की तरह वो भी कम ही कमा पाता था। आइए चर्चा करें। एक, क्या दोनों मित्रों के बीच आप कोई अंतर पाते हैं? वे कौन से अंतर हैं? इन दोनों व्यक्तियों के अध्ययनों में हमने सुना कि सकल स्कूल जाता था जबकि विलास स्कूल नहीं गया। सकल शारीरिक रूप से हृष्ट-पुष्ट और स्वस्थ था। उसे बार-बार डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती थी। विलास गठिया का रोगी था। उसके यहाँ डॉक्टर के पास जाने के साधन नहीं थे। सकल ने कंप्यूटर में डिग्री प्राप्त की थी। सकल को एक प्राइवेट फर्म में नौकरी मिल गई। विलास वही काम करता रहा जो उसकी माँ करती थी। अपनी माँ की ही तरह परिवार को पालने पोसने के लिए उसकी आय बहुत कम थी। सकल के मामले में कई वर्षों की शिक्षा ने उसके श्रम की गुणवत्ता बढ़ाई। इससे उसकी कुल उत्पादकता में वृद्धि हुई। कुल उत्पादकता देश की समृद्धि में योगदान देती है। पृष्ठ संख्या 19। इसके बदले में व्यक्ति को वेतन के रूप में या फिर उसके पसंद के किसी दूसरे रूप में प्रतिफल मिलता है। विलास को उसके जीवन के आरंभिक भाग में कोई शिक्षा या स्वास्थ्य सेवा नहीं मिल सकी। वो अपनी माँ की भांति ही मछलियाँ बेचकर अपना जीवन यापन करता, इसलिए वो अपनी माँ की ही तरह अकुशल श्रमिक का वेतन पाता था। मानव Sansadhan में शिक्षा और चिकित्सा सेवा के द्वारा निवेश से भविष्य में उच्च प्रतिफल प्राप्त हो सकते हैं। लोगों में ये निवेश भूमि और पूंजी में निवेश की ही तरह है। व्यक्ति शेयरों तथा बॉन्डों में भविष्य में उच्च प्रतिफल की आशा से निवेश करता है। एक बच्चा भी जिसकी शिक्षा और स्वास्थ्य पर निवेश किया गया है, भविष्य में उच्च आय और समाज को वृहद योगदान के रूप में अधिक प्रतिफल दे सकता है। ये देखा जाता है कि शिक्षित माँ-बाप अपने बच्चों की शिक्षा पर अधिक निवेश करते हैं।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने स्वयं भी शिक्षा के महत्व को अनुभव किया होता है। वे उचित पोषण और स्वच्छता के प्रति भी सचेत होते हैं। इसी प्रकार वे अपने बच्चों की स्कूली शिक्षा और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यकताओं का भी ध्यान रखते हैं। इस तरह इस मामले में एक अच्छा चक्र बन जाता है। इसके विपरीत स्वयं भी अशिक्षित और अस्वच्छता तथा सुविधा वंचित स्थिति में रहने वाले माँ-बाप एक दुष्चक्र सृजित कर लेते हैं और अपने बच्चों को अपनी ही तरह सुविधाओं से वंचित स्थिति में रखते हैं। जापान जैसे देशों ने मानव Sansadhan पर निवेश किया है। उनके पास कोई प्राकृतिक Sansadhan नहीं था। ये विकसित धनी देश है। वे अपने देश के लिए आवश्यक प्राकृतिक संसाधनों का आयात करते हैं। वे कैसे धनी या विकसित बने? उन्होंने लोगों में विशेष रूप से शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में निवेश किया। उन लोगों ने भूमि और पूंजी जैसे अन्य संसाधनों का कुशल उपयोग किया है। इन लोगों ने जो कुशलता और प्रौद्योगिकी विकसित की, उसी से ये देश धनी व विकसित बने। क्रियाकलाप। पास के किसी गाँव या झुग्गी इलाके में जाएँ और अपनी उम्र के किसी लड़के या लड़की का अध्ययन करें जो विलास या सकल जैसी परिस्थितियों का सामना कर रहा हो। पुरुषों और महिलाओं के आर्थिक क्रियाकलाप। विलास और सकल की तरह लोग विभिन्न क्रियाकलापों में संलग्न हैं। हमने सुना कि विलास मछलियाँ बेचता था और सकल को एक फर्म में नौकरी मिल गई थी। विभिन्न क्रियाकलापों को तीन प्रमुख क्षेत्रकों, प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक में वर्गीकृत किया गया है। प्राथमिक क्षेत्रक के अंतर्गत कृषि, वानिकी, पशुपालन, मत्स्य पालन, मुर्गी पालन और खनन एवं उत्खनन शामिल हैं। द्वितीयक क्षेत्रक में विनिर्माण शामिल है। तृतीयक क्षेत्रक में व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यटन सेवाएँ इत्यादि शामिल किए जाते हैं। इस क्षेत्रक में क्रियाकलाप के फलस्वरूप वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है। ये क्रियाकलाप राष्ट्रीय आय में मूल्यवर्धन करते हैं। ये क्रियाएँ आर्थिक क्रियाएँ कहलाती हैं। आर्थिक क्रियाओं या बाजार क्रियाओं में वेतन या लाभ के उद्देश्य से की गई क्रियाओं के लिए पारिश्रमिक का भुगतान किया जाता है। इनमें सरकारी सेवा सहित वस्तु या सेवाओं का उत्पादन शामिल है। गैर बाजार क्रियाओं से अभिप्राय स्व उपभोग के लिए उत्पादन है। इनमें प्राथमिक उत्पादों का उपभोग और प्रसंस्करण तथा अचल संपत्तियों का स्वलेखा उत्पादन आता है। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र संख्या 2.3।
इस गोलाकार में सबसे ऊपर ट्रैक्टर चलाता एक मनुष्य, उसके नीचे फैक्ट्री और उसके नीचे परिवहन दिखाए गए हैं। क्या इस चित्र के आधार पर क्रियाकलापों को तीन क्षेत्रों में वर्गीकृत किया जा सकता है? पृष्ठ संख्या 20। क्रियाकलाप। अपने निवास क्षेत्र के निकट स्थित किसी गाँव अथवा कॉलोनी में जाएँ और उस गाँव अथवा कॉलोनी के लोगों द्वारा किए जाने वाले विभिन्न क्रियाकलापों को लिखें। अगर ये संभव नहीं है तो अपने पड़ोसियों से पूछें कि उनका व्यवसाय क्या है। उनके काम को आप तीन क्षेत्रकों में से किस क्षेत्रक में रखेंगे? बताइए कि ये क्रियाकलाप आर्थिक क्रियाएँ हैं या गैर आर्थिक। विलास गाँव के बाजार में मछली बेचता है। विलास अपने परिवार के लिए खाना पकाता है। सकल एक प्राइवेट फर्म में काम करता है। सकल अपने छोटे भाई और बहन की देखभाल करता है। बताइए, ये क्रियाकलाप आर्थिक क्रियाएँ हैं या गैर आर्थिक? आइए चर्चा करें। ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कारणों से परिवार में महिलाओं और पुरुषों के बीच श्रम का विभाजन होता है। आमतौर पर महिलाएँ घर के कामकाज देखती हैं और पुरुष खेतों में काम करते हैं। सकल की मां शीला खाना पकाती है, बर्तन साफ करती है, कपड़े धोती है, घर की सफाई करती है और अपने बच्चों की देखभाल करती है। सकल के पिताजी बूटा खेतों में काम करते हैं, उपज को बाजार में बेचते हैं और परिवार के लिए धन कमाते हैं। शीला परिवार के पालन पोषण के लिए जो सेवाएँ प्रदान करती है, उसके लिए उसे कोई भुगतान नहीं किया जाता। बूटा धन कमाता है, जिसे वो परिवार के पालन पोषण पर खर्च करता है। परिवार के लिए दी गई सेवाओं के बदले महिलाओं को भुगतान नहीं किया जाता। उनकी सेवाओं को राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता। विलास की मां गीता मछली बेचकर आय कमाती थी। इस तरह महिलाओं को उनकी सेवाओं के लिए तब भुगतान किया जाता है जब वे श्रम बाजार में प्रवेश करती हैं। उनके पुरुष सहयोगी की ही तरह उनकी आय उनकी शिक्षा और कौशल के आधार पर निर्धारित की जाती है। शिक्षा व्यक्ति के उपलब्ध आर्थिक अवसरों के बेहतर उपयोग में सहायता करती है। शिक्षा और कौशल बाजार में किसी व्यक्ति की आय के प्रमुख निर्धारक हैं। अधिकांश महिलाओं के पास बहुत कम शिक्षा और निम्न कौशल स्तर हैं। पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं को कम पारिश्रमिक दिया जाता है। अधिकतर महिलाएँ वहाँ काम करती हैं जहाँ नौकरी की सुरक्षा नहीं होती तथा कानूनी सुरक्षा का अभाव है। अनियमित रोजगार और निम्न आय इस क्षेत्रक की विशेषताएँ हैं। इस क्षेत्रक में प्रसूति अवकाश, शिशु देखभाल और अन्य सामाजिक सुरक्षा तंत्र जैसी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं होती। तथापि उच्च शिक्षा और उच्च कौशल वाली महिलाओं को पुरुषों के बराबर वेतन मिलता है। संगठित क्षेत्रक में शिक्षण और चिकित्सा उन्हें सबसे अधिक आकर्षित करते हैं।
कुछ महिलाओं ने सामान्य नौकरियों के अलावा प्रशासनिक और अन्य सेवाओं में प्रवेश किया है, जिनमें वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकीय सेवा के उच्च स्तर की आवश्यकता पड़ती है। अपनी बहन या साथ पढ़ रही किसी सहपाठी से पूछें कि वो क्या बनना चाहती हैं। जनसंख्या की गुणवत्ता। जनसंख्या की गुणवत्ता, साक्षरता दर, जीवन प्रत्याशा से निरूपित व्यक्तियों के स्वास्थ्य और देश के लोगों द्वारा प्राप्त कौशल निर्माण पर निर्भर करती है। जनसंख्या की गुणवत्ता अंततः देश की समृद्धि दर निर्धारित करती है। निरक्षर और अस्वस्थ जनसंख्या अर्थव्यवस्था पर बोझ होती है। साक्षर और स्वस्थ जनसंख्या परिसंपत्तियाँ होती हैं। पृष्ठ संख्या 21। शिक्षा। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र संख्या 2.4, विद्यालय के छात्र छात्रा। अपने जीवन के आरंभिक वर्षों की सकल की शिक्षा ने बाद के वर्षों में अच्छी नौकरी और अच्छे वेतन के रूप में उसे फल दिया। हमने सुना कि सकल के विकास के लिए शिक्षा एक महत्वपूर्ण आगत था। इसने उसके लिए नए क्षितिज खोले, नई आकांक्षाएँ दी और जीवन मूल्य विकसित किए। न केवल सकल के लिए बल्कि समाज के विकास में भी शिक्षा का योगदान है। ये राष्ट्रीय आय और सांस्कृतिक समृद्धि में वृद्धि करती है और प्रशासन की कार्यक्षमता बढ़ाती है। प्राथमिक शिक्षा में सार्वजनिक पहुँच, धारण और गुणवत्ता प्रदान करने का प्रावधान किया गया है और इस मामले में लड़कियों पर विशेष जोर दिया गया है। प्रत्येक जिले में नवोदय विद्यालय जैसे प्रगति निर्धारक विद्यालयों की स्थापना की गई है। बड़ी संख्या में हाई स्कूल के विद्यार्थियों को ज्ञान और कौशल से संबंधित व्यवसाय उपलब्ध कराने के लिए व्यावसायिक शाखाएँ विकसित की गई हैं। शिक्षा पर योजना परिव्यय पहली पंचवर्षीय योजना के एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए से बढ़कर ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में तीन हजार सात सौ छिहत्तर दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए हो गया है। सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में शिक्षा पर व्यय उन्नीस सौ इक्यावन बावन के शून्य दशमलव छह चार प्रतिशत से बढ़कर दो हजार ग्यारह बारह में तीन दशमलव एक एक प्रतिशत बजटीय अनुमान हो गया है। इससे साक्षरता दर उन्नीस सौ इक्यावन के 18 प्रतिशत से बढ़कर 2011 में चौहत्तर प्रतिशत हो गई है। साक्षरता प्रत्येक नागरिक का न केवल अधिकार है, बल्कि ये नागरिकों द्वारा अपने कर्तव्यों का ठीक प्रकार से पालन करने तथा अपने अधिकारों का ठीक प्रकार से लाभ उठाने के लिए अनिवार्य भी है।
तथापि जनसंख्या के विभिन्न भागों के बीच व्यापक अंतर पाया जाता है। महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में साक्षरता दर करीब 16.6 प्रतिशत अधिक है और ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा नगरीय क्षेत्रों में साक्षरता दर करीब 16 प्रतिशत अधिक है। केरल के कुछ जिलों में साक्षरता दर तिरानवे प्रतिशत है, जबकि बिहार में चौवन प्रतिशत ही है। प्राथमिक स्कूल प्रणाली भारत के पाँच लाख से भी अधिक गांवों में फैली है। दुर्भाग्यवश, स्कूल शिक्षा के इस विस्तार को शिक्षा के निम्न स्तर और पढ़ाई बीच में छोड़ने की उच्च दर ने कमज़ोर कर दिया है। छह से चौदह वर्ष आयु वर्ग के सभी स्कूली बच्चों को वर्ष 2010 तक प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने की दिशा में सर्व शिक्षा अभियान एक महत्वपूर्ण कदम है। राज्यों, स्थानीय सरकारों और प्राथमिक शिक्षा सार्वभौमिक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए समुदाय की सहभागिता के साथ केंद्रीय सरकार की ये एक समयबद्ध पहल है। इसके साथ ही प्राथमिक शिक्षा में नामांकन बढ़ाने के लिए सेतु पाठ्यक्रम और स्कूल लौटो शिविर प्रारंभ किए गए हैं। कक्षा में बच्चों की उपस्थिति को बढ़ावा देने, बच्चों के धारण और उनकी पोषण स्थिति में सुधार के लिए दोपहर के भोजन की योजना कार्यान्वित की जा रही है। इन नीतियों से भारत में शिक्षित लोगों की संख्या में वृद्धि हो सकती है। दसवीं योजना में योजना अवधि के अंत तक उच्च शिक्षा में 18 से 23 वर्ष आयु वर्ग के नामांकन में वर्तमान 6 प्रतिशत से 11 प्रतिशत तक की वृद्धि 2006-2007 में करने का प्रयास किया गया है। ये रणनीति पहुँच में वृद्धि, गुणवत्ता, राज्यों के लिए विशेष पाठ्यक्रम में परिवर्तन को स्वीकार करना, व्यवसायीकरण तथा सूचना प्रौद्योगिकी के उपयोग का जाल बिछाने पर केंद्रित है। योजना दूरस्थ शिक्षा, औपचारिक, अनौपचारिक, दूरस्थ तथा संचार प्रौद्योगिकी की शिक्षा देने वाले शिक्षण संस्थानों के अभिसरण पर भी केंद्रित है। पिछले 50 वर्षों में विशेष क्षेत्रों में उच्च शिक्षा देने वाले शिक्षण संस्थानों तथा विश्वविद्यालयों की संख्या में महत्वपूर्ण वृद्धि हुई है। व्यक्ति एक सकारात्मक परिसंपत्ति और एक कीमती राष्ट्रीय Sansadhan है, जिसे बड़ी सहजता से गतिशीलता और सावधानीपूर्वक संजोने, पोषित करने तथा विकसित करने की आवश्यकता है। प्रत्येक व्यक्ति का विकास समस्याओं और आवश्यकताओं की एक भिन्न श्रृंखला है। इस जटिल और गतिशील विकास प्रक्रिया में शिक्षा की उत्प्रेरक भूमिका को बहुत सावधानी से तैयार करना चाहिए और बड़ी संवेदनशीलता के साथ कार्यान्वित करना चाहिए। स्रोत राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, पृष्ठ संख्या 22। आइए चर्चा करें। आरेख 2.1 भारत में साक्षरता दर। इस आरेख में 1951 से लेकर 2004 तक भारत में साक्षरता दर दर्शाई गई है। वर्ग हैं व्यक्ति, पुरुष एवं महिलाएँ।
वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन, व्यक्ति 30, पुरुष साक्षरता दर 20, महिला साक्षरता दर 10। वर्ष 1961, व्यक्ति अनुमानतः 40, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 40, महिलाएँ साक्षरता दर अनुमानतः 20। वर्ष 1971, व्यक्ति अनुमानतः 50, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 40, महिला साक्षरता दर अनुमानतः 30। वर्ष 1981, व्यक्ति अनुमानतः 60, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 50, महिला साक्षरता दर अनुमानतः 30। वर्ष 1991, व्यक्ति अनुमानतः 70, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 50, महिला साक्षरता दर 40। वर्ष 2001, व्यक्ति अनुमानतः 70, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 80, महिला साक्षरता दर अनुमानतः 50। वर्ष 2004, व्यक्ति अनुमानतः 70, पुरुष साक्षरता दर अनुमानतः 80, महिला साक्षरता दर अनुमानतः 50। स्रोत भारतीय जनगणना 2001, श्रृंखला 1, भारत पत्र 2001, आर्थिक सर्वेक्षण 2012। आरेख 2.1 का अध्ययन करें और इन प्रश्नों का उत्तर दें। प्रश्न एक, क्या 1951 से जनसंख्या की साक्षरता दर बढ़ी है? दो, किस वर्ष भारत में साक्षरता दर सर्वाधिक रही? तीन, भारत में पुरुषों में साक्षरता दर अधिक क्यों है? चार, पुरुषों की अपेक्षा महिलाएँ कम शिक्षित क्यों हैं? पाँच, आप भारत में लोगों की साक्षरता दर का परिकलन कैसे करेंगे? छह, सन 2020 में भारत की साक्षरता दर का आपका पूर्वानुमान क्या है? क्रियाकलाप। अपने विद्यालय या अपने पड़ोस के सहशिक्षा विद्यालय में पढ़ने वाले लड़के और लड़कियों की गणना करें। अपने स्कूल प्रशासक से कहें कि वे आपको लड़के और लड़कियों की संख्या के आंकड़े उपलब्ध कराएँ। अगर उनमें कोई अंतर है तो उसका अध्ययन करें और कक्षा में उसका कारण समझाएँ। पृष्ठ संख्या 23। आइए चर्चा करें। 1951 से 2011-12 के बीच कॉलेजों तथा विश्वविद्यालयों की संख्या में वृद्धि, छात्रों के नामांकन तथा अध्यापकों की भर्ती सारणी में इस प्रकार है। सारणी 2.1, उच्च शिक्षा के संस्थानों की संख्या, नामांकन तथा संकाय।
इस सारणी में प्रथम बॉक्स वर्ष, फिर महाविद्यालयों की संख्या, विश्वविद्यालयों की संख्या, उसके पश्चात विद्यार्थी तथा अंत में शिक्षक। वर्ष 1950-51 महाविद्यालयों की संख्या 750, विश्वविद्यालयों की संख्या 30, विद्यार्थी संख्या दो लाख तिरसठ हजार, शिक्षक चौबीस हजार। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे महाविद्यालयों की संख्या 7346, विश्वविद्यालयों की संख्या 177, विद्यार्थी उनचास लाख पच्चीस हजार, शिक्षक दो लाख बहत्तर हजार। उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे महाविद्यालयों की संख्या 9703, विश्वविद्यालयों की संख्या 214, विद्यार्थी संख्या सड़सठ लाख पचपन हजार, शिक्षक तीन लाख इक्कीस हजार। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे महाविद्यालयों की संख्या ग्यारह हजार नवासी, विश्वविद्यालयों की संख्या 238, विद्यार्थी संख्या चौहत्तर लाख सत्रह हजार, शिक्षक तीन लाख बयालीस हजार। वर्ष 2007-2008 महाविद्यालयों की संख्या अठारह हजार चौंसठ, विश्वविद्यालयों की संख्या 378, विद्यार्थी संख्या एक करोड़ चालीस लाख, शिक्षक चार लाख बानवे हजार। वर्ष 2011-12 महाविद्यालयों की संख्या इकतीस हजार तीन सौ चौबीस, विश्वविद्यालयों की संख्या 611, विद्यार्थी तथा शिक्षक संख्या उपलब्ध नहीं है। स्रोत विश्वविद्यालय अनुदान आयोग वार्षिक रिपोर्ट उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे तथा उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे और चुनिंदा शैक्षिक सांख्यिकी मानव Sansadhan विकास मंत्रालय उच्च शिक्षा की ड्राफ्ट रिपोर्ट, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, वर्किंग ग्रुप ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2011-2012। सारणी 2.1 की कक्षा में चर्चा करें तथा इन प्रश्नों का उत्तर दें। प्रश्न एक, क्या विद्यार्थियों की बढ़ती हुई संख्या को प्रवेश देने के लिए कॉलेजों की संख्या में वृद्धि पर्याप्त है? प्रश्न दो, क्या आप सोचते हैं कि हमें विश्वविद्यालयों की संख्या बढ़ानी चाहिए? प्रश्न तीन, वर्ष 1950-51 से वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे तक शिक्षकों की संख्या में कितनी वृद्धि हुई है? प्रश्न चार, भावी महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों के बारे में आपका क्या विचार है? स्वास्थ्य। फर्म का उद्देश्य लाभ को अधिकतम करना है। क्या आप सोचते हैं कि कोई भी फर्म ऐसे व्यक्तियों को रोजगार देने के लिए प्रेरित होगी जो खराब स्वास्थ्य होने के कारण स्वस्थ श्रमिकों के बराबर कार्य नहीं कर पाए?
किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य उसे अपनी क्षमता को प्राप्त करने और बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। अस्वस्थ लोग किसी संगठन के लिए बोझ बन जाते हैं। वास्तव में स्वास्थ्य अपना कल्याण करने का एक अपरिहार्य आधार है। इसलिए जनसंख्या की स्वास्थ्य स्थिति को सुधारना किसी भी देश की प्राथमिकता होती है। हमारी राष्ट्रीय नीति का लक्ष्य भी जनसंख्या के अल्प सुविधा प्राप्त वर्गों पर विशेष ध्यान देते हुए स्वास्थ्य सेवाओं, परिवार कल्याण और पौष्टिक सेवा तक इनकी पहुँच को बेहतर बनाना है। पिछले पाँच दशकों में भारत ने सरकारी और निजी क्षेत्रों में प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक सेवाओं के लिए अपेक्षित एक विस्तृत स्वास्थ्य आधिकारिक संरचना और जनशक्ति का निर्माण किया है। चित्र संख्या 2.5 जिसमें एक स्वास्थ्य केंद्र को दर्शाया गया है। स्वास्थ्य की जाँच के लिए एक पंक्ति में खड़े हुए बच्चे। भारत में अनेक स्थान हैं जिनमें ये मौलिक सुविधाएँ भी नहीं हैं। केवल चार राज्यों जैसे कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र में कुल एक सौ इक्यासी मेडिकल कॉलेजों में से इक्यासी मेडिकल कॉलेज हैं। दूसरी तरफ बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में निम्न स्वास्थ्य सूचक हैं तथा यहाँ बहुत ही कम मेडिकल कॉलेज हैं। इन उपायों को अपनाने से जीवन प्रत्याशा बढ़कर वर्ष 2011 में पैंसठ वर्ष अधिक हो गई है। शिशु मृत्यु दर उन्नीस सौ इक्यावन के एक सौ सैंतालीस से घटकर 2010 में सैंतालीस पर आ गई है। इस अवधि में अशोधित जन्म दर गिरकर 22.1 और मृत्यु दर 7 पर आ गई है। जीवन प्रत्याशा में वृद्धि और शिशु देखभाल में सुधार देश के आत्मविश्वास को भावी प्रगति के साथ आंकने के लिए उपयोगी है। आयु में वृद्धि आत्मविश्वास के साथ जीवन की उत्तम गुणवत्ता का सूचक है। शिशुओं की संक्रमण से रक्षा तथा माताओं के साथ बच्चों की देखभाल और पोषण सुनिश्चित करने से शिशु मृत्यु दर घटती है। स्रोत राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोफाइल 2010। शिशु मृत्यु दर से अभिप्राय एक वर्ष से कम आयु के शिशु की मृत्यु से है। जन्म दर से अभिप्राय एक विशेष अवधि में प्रति 1000 व्यक्तियों के पीछे जन्म लेने वाले शिशुओं की संख्या से है। मृत्यु दर से अभिप्राय एक विशेष अवधि में प्रति 1000 व्यक्तियों के पीछे मरने वाले लोगों की संख्या से है। आइए चर्चा करें। सारणी 2.2 को सुने और इन प्रश्नों के उत्तर दें। ये सारणी है 2.2 संबंधित वर्षों की स्वास्थ्य आधारित संरचना। इस सारणी में पाँच बॉक्स हैं। पहला, उपकेंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, औषधालय तथा अस्पताल, बिस्तर, डॉक्टर एलोपैथी, नर्सिंग कर्मी। दूसरे में वर्ष हैं उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यासी, दो हज़ार एक, दो हज़ार दस।
उपकेंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उन्नीस सौ इक्यावन में 725, उन्नीस सौ इक्यासी में सत्तावन हजार तीन सौ तिरसठ, दो हजार एक में एक लाख तिरसठ हजार एक सौ इक्यासी, सन 2010 में एक लाख पिछहत्तर हजार दो सौ सतहत्तर। औषधालय तथा अस्पताल उन्नीस सौ इक्यावन, नौ हजार दो सौ नौ, उन्नीस सौ इक्यासी, तेईस हजार पाँच सौ पचपन, दो हजार एक, तैंतालीस हजार तीन सौ बाईस, दो हजार दस, अट्ठाईस हजार चार सौ बहत्तर। बिस्तर उन्नीस सौ इक्यावन, एक लाख सत्रह हजार एक सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ इक्यासी, पाँच लाख उनहत्तर हजार चार सौ पचानवे, दो हजार एक, आठ लाख सत्तर हजार एक सौ इकसठ, दो हजार दस, पाँच लाख छिहत्तर हजार सात सौ तिरानवे। डॉक्टर एलोपैथी उन्नीस सौ इक्यावन, इकसठ हजार आठ सौ, उन्नीस सौ इक्यासी, दो लाख अड़सठ हजार सात सौ, दो हजार एक, पाँच लाख तीन हजार नौ सौ, दो हजार दस, आठ लाख सोलह हजार छः सौ उनतीस। नर्सिंग कर्मी उन्नीस सौ इक्यावन, अट्ठारह हजार चौवन, उन्नीस सौ इक्यासी, एक लाख तैंतालीस हजार आठ सौ सत्तासी, दो हजार एक, सात लाख तैंतीस हजार, दो हजार दस, सत्रह लाख दो हजार पाँच सौ पचपन। स्रोत राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोफाइल 2010, आयुष स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग। प्रश्न एक, उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 तक औषधालयों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? प्रश्न दो, उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 तक डॉक्टरों और नर्सिंग कर्मियों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? प्रश्न तीन, क्या आपको लगता है कि डॉक्टरों और नर्सों की संख्या में वृद्धि पर्याप्त है? यदि नहीं तो क्यों? प्रश्न चार, किसी अस्पताल में आप और कौन सी सुविधाएँ उपलब्ध कराना चाहेंगे? प्रश्न पाँच, आप हाल में जिस अस्पताल में गए उस पर चर्चा करें। प्रश्न छह, इस सारणी का प्रयोग करते हुए क्या आप एक आरेख बना सकते हैं? प्रश्न संख्या 24, क्रियाकलाप। आप निकट के किसी सरकारी या निजी अस्पताल में जाएँ और ये विवरण नोट करें। जिस अस्पताल में आप गए उसमें कितने बिस्तर हैं, अस्पताल में कितने डॉक्टर हैं, अस्पताल में कितनी नर्सें कार्यरत हैं। इसके अलावा अतिरिक्त सूचनाएँ एकत्रित करने का प्रयास करें, जैसे आपके इलाके में कितने अस्पताल हैं, आपके इलाके में कितने औषधालय हैं। पृष्ठ संख्या 25। बेरोजगारी। सकल की मां शीला अपने घरेलू कामकाज और बच्चों की देखभाल तथा खेती के काम में अपने पति बूटा की मदद करती थी।
सकल का भाई जीतू और बहन सीतू अपना समय खेलने और घूमने फिरने में गुजारते थे। क्या आप शीला या जीतू या सीतू को बेरोजगार कह सकते हैं? यदि नहीं तो क्यों? बेरोजगारी उस समय विद्यमान कही जाती है जब प्रचलित मजदूरी की दर पर काम करने के लिए इच्छुक लोग रोजगार नहीं पा सकें। शीला की रुचि अपने घर के बाहर काम करने में नहीं है। जीतू और सीतू बहुत छोटे हैं और उनकी गिनती श्रम शक्ति की जनसंख्या में नहीं हो सकती और न ही जीतू, सीतू और शीला को बेरोजगार कहा जा सकता है। श्रम बल जनसंख्या में वे लोग शामिल किए जाते हैं जिनकी उम्र पंद्रह वर्ष से उनसठ वर्ष के बीच है। सकल के भाई और बहन इस आयु वर्ग में नहीं आते, इसलिए उन्हें बेरोजगार नहीं कहा जा सकता। सकल की माँ शीला परिवार के लिए काम करती है। वो अपने घर से बाहर जाकर पारिश्रमिक के लिए काम करने की इच्छुक नहीं है। उसे भी बेरोजगार नहीं कहा जा सकता। सकल के दादा दादी और नाना नानी, जिनका यद्यपि इस कहानी में वर्णन नहीं है, उन्हें भी बेरोजगार नहीं कहा जा सकता। भारत के संदर्भ में ग्रामीण और नगरीय क्षेत्रों में बेरोजगारी है। तथापि ग्रामीण और नगरीय क्षेत्रों में बेरोजगारी की प्रकृति में अंतर है। ग्रामीण क्षेत्रों में मौसमी और प्रच्छन्न बेरोजगारी है। नगरीय क्षेत्रों में अधिकांशतः शिक्षित बेरोजगारी है। मौसमी बेरोजगारी तब होती है जब लोग वर्ष के कुछ महीनों में रोजगार प्राप्त नहीं कर पाते हैं। कृषि पर आश्रित लोग आमतौर पर इस तरह की समस्या से जूझते हैं। वर्ष में कुछ व्यस्त मौसम होते हैं जब बुआई, कटाई, निराई और गहाई होती है। कुछ विशेष महीनों में कृषि पर आश्रित लोगों को अधिक काम नहीं मिल पाता। प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत लोग नियोजित प्रतीत होते हैं। उनके पास भूखंड होता है जहां उन्हें काम मिलता है। ऐसा प्रायः कृषिगत काम में लगे परिजनों में होता है। किसी काम में पाँच लोगों की आवश्यकता होती है, लेकिन उसमें आठ लोग लगे होते हैं। इसमें तीन लोग अतिरिक्त हैं। ये तीनों इसी खेत पर काम करते हैं जिस पर पाँच लोग काम करते हैं। इन तीनों द्वारा किया गया अंशदान पाँच लोगों द्वारा दिए गए योगदान में कोई बढ़ोतरी नहीं करता। अगर तीन लोगों को हटा दिया जाए तो खेत की उत्पादकता में कोई कमी नहीं आएगी। खेत में पाँच लोगों के काम की आवश्यकता है और तीन अतिरिक्त लोग प्रच्छन्न रूप से बेरोजगार होते हैं। शहरी क्षेत्रों के मामले में शिक्षित बेरोजगारी एक सामान्य परिघटना बन गई है। मैट्रिक, स्नातक और स्नातकोत्तर डिग्रीधारी अनेक युवक रोजगार पाने में असमर्थ हैं। एक अध्ययन में ये बात सामने आई है कि मैट्रिक की तुलना में स्नातक और स्नातकोत्तर युवकों में बेरोजगारी अधिक तेजी से बढ़ी है। एक विरोधाभासी जनशक्ति स्थिति सामने आई है कि कुछ विशेष श्रेणियों में जनशक्ति के आधिक्य के साथ ही कुछ अन्य श्रेणियों में जनशक्ति की कमी विद्यमान है। एक ओर तकनीकी अर्हता प्राप्त लोगों के बीच बेरोजगारी है तो दूसरी ओर आर्थिक समृद्धि के लिए आवश्यक तकनीकी कौशल की कमी भी है।
बेरोजगारी से जनशक्ति Sansadhan की बर्बादी होती है। जो लोग अर्थव्यवस्था के लिए परिसंपत्ति होते हैं, बेरोजगारी के कारण दायित्व में बदल जाते हैं। युवकों में निराशा और हताशा की भावना होती है। लोगों के पास अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए पर्याप्त मुद्रा नहीं होती। शिक्षित लोगों के साथ जो कार्य करने के इच्छुक हैं और सार्थक रोजगार प्राप्त करने में असमर्थ नहीं हैं, ये एक बड़ा सामाजिक अपव्यय है। बेरोजगारी से आर्थिक बोझ में वृद्धि होती है। कार्यरत जनसंख्या पर बेरोजगारों की निर्भरता बढ़ती है। किसी व्यक्ति और साथ ही साथ समाज के जीवन की गुणवत्ता पर बुरा प्रभाव पड़ता है। जब किसी परिवार को मात्र जीवन निर्वाह स्तर पर रहना पड़ता है तो उसके स्वास्थ्य स्तर में एक आम गिरावट आती है और स्कूल प्रणाली से अलगाव में वृद्धि होती है। इसलिए किसी अर्थव्यवस्था के समग्र विकास पर बेरोजगारी का अहितकर प्रभाव पड़ता है। बेरोजगारी में वृद्धि मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक है। यह संसाधनों की बर्बादी भी करता है, जिन्हें उपयोगी ढंग से नियोजित किया जा सकता था। अगर लोगों को Sansadhan Ke Roop में प्रयोग नहीं किया जा सका तो वे स्वाभाविक रूप से अर्थव्यवस्था के लिए दायित्व बन जाएँगे। सांख्यिकीय रूप से भारत में बेरोजगारी की दर निम्न है। बड़ी संख्या में निम्न आय और निम्न उत्पादकता वाले लोगों की गिनती नियोजित लोगों में की जाती है। वे पूरे वर्ष काम करते प्रतीत होते हैं, लेकिन उनकी क्षमता और आय के हिसाब से ये उनके लिए पर्याप्त नहीं है। वे काम तो कर रहे हैं, पर ऐसा प्रतीत होता है कि ये काम उन पर थोपे हुए हैं, इसलिए शायद वे अपनी पसंद का कोई अन्य काम करना पसंद कर सकते हैं। गरीब लोग बेकार नहीं बैठ सकते। वे किसी भी काम से जुड़ जाना चाहते हैं, चाहे उससे कितनी भी कमाई हो। अपनी इस कमाई से वे किसी तरह जीवन निर्वाह कर पाते हैं। इसके अतिरिक्त प्राथमिक क्षेत्र में स्वरोजगार एक विशेषता है। यद्यपि सभी लोगों की आवश्यकता नहीं होती है, फिर भी पूरा परिवार खेतों में काम करता है। इस तरह कृषि क्षेत्र में प्रच्छन्न बेरोजगारी होती है, लेकिन जो भी उत्पादन होता है उसमें पूरे परिवार की हिस्सेदारी होती है। खेत के काम में साझेदारी और उत्पादित फसल में हिस्सेदारी की धारणा ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी की कठिनाइयों में कमी लाती है, लेकिन इससे परिवार की गरीबी कम नहीं होती और प्रत्येक परिवार से अधिशेष श्रमिक रोजगार की तलाश में गांवों से शहरों की ओर प्रवास करते हैं। आइए अब तक बताए गए तीनों क्षेत्रकों में रोजगार के परिदृश्य की चर्चा करें। कृषि का सबसे अधिक अवशोषण करने वाला अर्थव्यवस्था का क्षेत्रक कृषि है।
पिछले वर्षों में पूर्व चर्चित प्रच्छन्न बेरोजगारी के कारण कृषि पर जनसंख्या की निर्भरता में कुछ कमी आई है। कृषि अधिशेष श्रम का कुछ भाग द्वितीयक या तृतीयक क्षेत्रक में चला गया है। द्वितीयक क्षेत्रक में छोटे पैमाने पर होने वाले विनिर्माण में श्रम का सबसे अधिक अभिशोषण है। तृतीयक क्षेत्रक में जैव प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी आदि सरीखी विभिन्न नई सेवाएँ सामने आ रही हैं। चित्र संख्या 2.6 जिसमें एक व्यक्ति को जूते और चप्पल ठीक करते हुए दिखाया गया है। क्या आपको स्मरण है कि जब आपने अपने जूते या चप्पल ठीक कराए थे तो कितना भुगतान किया था? पृष्ठ 26। एक गाँव की कहानी। आइए ये जानने के लिए कहानी सुने कि कैसे लोग अपने गाँव की अर्थव्यवस्था के लिए परिसंपत्ति बन जाते हैं। एक गाँव था जिसमें अनेक परिवार रहते थे। प्रत्येक परिवार इतना उपजा लेता था कि उससे उसके सदस्य खा पी सकें। परिवार के सदस्य अपने कपड़े बुनते, अपने बच्चों को पढ़ाते और इस तरह प्रत्येक परिवार अपनी आवश्यकताएँ स्वयं पूरी कर लेता था। इनमें से एक परिवार ने अपने एक बेटे को कृषि महाविद्यालय में भेजने का फैसला किया। लड़के को निकट के कृषि महाविद्यालय में प्रवेश मिल गया। कुछ समय पश्चात वो कृषि इंजीनियरिंग की योग्यता प्राप्त कर गाँव वापस लौट आया। वो इतना सृजनात्मक निकला कि उसने एक उन्नत किस्म के हल का नमूना तैयार किया, जिससे गेहूँ की उपज में वृद्धि हो गई। इस तरह गाँव में एग्रो इंजीनियरिंग का एक नया काम सृजित हुआ और वहीं उसकी पूर्ति हुई। गाँव के उस परिवार ने अपनी अधिशेष फसल निकट के गाँव में बेच दी। उन्हें इससे अच्छा लाभ हुआ, जिसे उन्होंने आपस में बांट लिया। इस सफलता से प्रेरित होकर कुछ समय पश्चात गाँव के सभी परिवारों ने एक बैठक की। वे अपने बच्चों के लिए भी बेहतर भविष्य चाह रहे थे। उन्होंने पंचायत से गाँव में एक स्कूल खोलने का अनुरोध किया। उन्होंने पंचायत को विश्वास दिलाया कि वे सभी अपने बच्चों को स्कूल में भेजेंगे। पंचायत ने सरकार की मदद से एक स्कूल खोल दिया। निकट के कस्बे से एक शिक्षक की नियुक्ति की गई। इस गाँव के सभी बच्चे स्कूल जाने लगे। कुछ समय पश्चात गाँव के एक परिवार ने अपनी एक लड़की को सिलाई का प्रशिक्षण दिलाया। वो अब गाँव के सभी लोगों के लिए कपड़े सीने लगी, क्योंकि अब सभी लोग अच्छे ढंग से सिले कपड़े पहनना चाहते थे। इस तरह दर्जी का एक नया काम सृजित हुआ। इसका एक और सकारात्मक प्रभाव हुआ। किसानों का कपड़े खरीदने के लिए दूर जाने में लगने वाला समय अब बचने लगा। किसान खेतों में अधिक समय लगाने लगे थे, इसलिए उपज बढ़ गई। ये समृद्धि का प्रारंभ था। किसानों के पास उपभोग से अधिक वस्तुएँ थीं। अब वे अपने उत्पादन उन लोगों को बेच सकते थे जो उनके गाँव के बाजार में आते थे। समय के साथ वो गाँव, जहाँ प्रारंभ में किसी नए काम का औपचारिक रूप से कोई अवसर नहीं था, शिक्षक, दर्जी, एग्रो इंजीनियर और अन्य तरह के लोगों से परिपूर्ण हो गया।
ये एक साधारण गाँव की कहानी थी, जहाँ मानव पूंजी के उठते स्तर ने उसे जटिल और आधुनिक आर्थिक क्रियाकलापों के स्थल के रूप में विकसित बनाया। पृष्ठ संख्या 27। सारांश। आपने सुना कि शिक्षा और स्वास्थ्य के समान आगतें किस प्रकार लोगों को अर्थव्यवस्था के लिए परिसंपत्ति बनाने में सहायता करती हैं। इस अध्याय में अर्थव्यवस्था में तीनों क्षेत्रकों में होने वाली आर्थिक क्रियाओं के विषय में चर्चा की गई है। हमने बेरोजगारी से जुड़ी समस्याओं के बारे में भी सुना। अंततः अध्याय एक गाँव की कहानी के साथ समाप्त होता है, जिसमें पहले कोई रोजगार नहीं था, पर बाद में वहाँ रोजगार के अनेक अवसर उत्पन्न हो गए। अभ्यास एक, Sansadhan Ke Roop Mein Log से आप क्या समझते हैं? दो, मानव Sansadhan भूमि और भौतिक पूंजी जैसे अन्य संसाधनों से कैसे भिन्न है? तीन, मानव पूंजी निर्माण में शिक्षा की क्या भूमिका है? चार, मानव पूंजी निर्माण में स्वास्थ्य की क्या भूमिका है? पांच, किसी व्यक्ति के कामयाब जीवन में स्वास्थ्य की क्या भूमिका है? छह, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रकों में किस तरह की विभिन्न आर्थिक क्रियाएँ संचालित की जाती हैं? सात, आर्थिक और गैर आर्थिक क्रियाओं में क्या अंतर है? आठ, महिलाएँ क्यों निम्न वेतन वाले कार्यों में नियोजित होती हैं? नौ, बेरोजगारी शब्द की आप कैसे व्याख्या करेंगे? दस, प्रच्छन्न और मौसमी बेरोजगारी में क्या अंतर है? ग्यारह, शिक्षित बेरोजगारी भारत के लिए एक विशेष समस्या क्यों है? बारह, आपके विचार से भारत किस क्षेत्रक में रोजगार के सर्वाधिक अवसर सृजित कर सकता है? तेरह, क्या आप शिक्षा प्रणाली में शिक्षित बेरोजगारों की समस्या दूर करने के लिए कुछ उपाय सुझा सकते हैं? चौदह, क्या आप कुछ ऐसे गांवों की कल्पना कर सकते हैं जहाँ पहले रोजगार का कोई अवसर नहीं था, लेकिन बाद में बहुतायत में हो गया? पंद्रह, किस पूंजी को आप सबसे अच्छा मानते हैं? भूमि, श्रम, भौतिक पूंजी और मानव पूंजी, क्यों? पृष्ठ 28। संदर्भ, आर्थिक सर्वेक्षण 2004-2005, वित्त मंत्रालय, भारत सरकार, नई दिल्ली। दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007 का मध्यावधि मूल्यांकन भाग 2, योजना आयोग, नई दिल्ली। दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007, योजना आयोग, नई दिल्ली। भारत दर्शन 2020, प्रतिवेदन योजना आयोग, भारत सरकार, नई दिल्ली। Gary S Becker 1966, Human Capital, a Theoretical and Empirical Analysis with Special Reference to Education, General Series, number 80, National Bureau of Economic Research, New York. Theodore W. Schultz, Investment in human capital, American Economic Review, March 1961।
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.